हर हर महादेव। बच्चों, आज हम बात करेंगे करवाचौथ व्रत के बारे में। सतगुरु Pradeep Mishra ji ने बताया कि करवाचौथव्रत करते समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और करवाचौथव्रत का उद्यापन कैसे करें, उसकी सही विधि क्या है। पर उससे पहले जो बंधु मेरे चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो कर लें और साथ में बने बेल बटन को दबाना भी ना भूलें, ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। सतगुरु Pradeep Mishra ji ने बताया कि करवाचौथव्रत के उद्यापन के लिए एक थाली लेनी है, उसमें तेरह जगह चार चार पूड़ी रखना है। उन पूड़ियों के ऊपर थोड़ा थोड़ा हलवा रख कर उसके ऊपर एक पत्तल बिछा देनी है। फिर उस पर साड़ी ब्लाउज़, अकेली साड़ी नहीं रखनी, साड़ी के साथ ब्लाउज़ अगर उसके साथ जुड़ा हुआ है तो उसको अलग करके रखें, या पांच कपड़े और सुहाग का सामान रख लेना है। फिर हाथ में कंकु चावल रखकर संकल्प लें, उस थाली के ऊपर से उसको कंकु चाल चावल को घुमा लें और चौथ माता से प्रार्थना करनी है कि हे चौथ माता, मैंने ये जो करवाचौथ का व्रत रखा है इसको स्वीकार करना, इसको करने में अगर कोई त्रुटि रह जाए तो मुझे क्षमा करना। हे चौथ माता, मेरे सुहाग को अमर रखना, मेरे माथे की बिंदिया, पैरों की बिछिया, हाथों की चूड़ी, मांग का संदूर हमेशा बनाए रखना और मेरा सुहाग सदा अमर रहे। ऐसी प्रार्थना के बाद इस सामान को घर में अपनी सास को ये सामान दे देना। अगर सास नहीं है तो किसी भी सौभाग्यवती महिला को ये सामान दे सकते हो। उसके बाद जोड़े से ब्राह्मण और ब्राह्मणी को भोजन कराना है। अकेले ब्राह्मण को भोजन नहीं कराना। भोजन और दान बाहर के व्यक्तियों को देना चाहिए, उसमें घर की बहू बेटियों या रिश्तेदारों को नहीं गिनना, क्योंकि घर के लोग तो खाना खाएंगे ही, पर दान बाहर के व्यक्तियों को देना चाहिए, वो ही दान लगता है। उसके बाद रात को चांद की पूजा करना। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलती हूँ एक अच्छी बात के साथ। बोलो चौथ माता की जय।